अस्सलाम वालेकुम MY YOUTUBE FAMILY, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे और तंदुरुस्त होंगे। सुबह सुबह का टाइम है, बच्चे स्कूल जा चुके हैं और मेरी वही सारा दिन की रूटीन। अब मैं अपना काम शुरू करने लगी हूँ और सब्ज़ी वाला भी आ गया है। और लाइबा ये खेल रही है, देख लाइबा क्या कर रही है। तो चलिए हम किचन में भी चलते हैं साथ साथ। अच्छा, हमने सफाई सारी कर ली है, बेड की चादरें बिछा दी है, अब हम जा रहे हैं किचन में। लाइबा तो बस जल्दी जल्दी से हम पराठा बनाएंगे और मेरा भी आज पराठा खाने को दिल कर रहा है। अच्छा, मैं बड़ा सोचती हूँ, मैं रात को जब सालन बच जाता है तो मैं कहती हूँ नहीं सुबह उठ के इसके साथ पराठा खाएंगे, लेकिन सुबह जब होती है तो नाश्ता करने को भी नहीं दिल करता, पता नहीं क्या होता है। बस चाय थोड़ी सी पी ली और बस ये ज़्यादा नहीं तो एक डबल रोटी का स्लाइस। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, बस यही हमारा नाश्ता होता है। और आज पराठा भी मेरा कड़क हो गया है, तो बस अब हम मैं अपना बनाऊंगी छोटा सा पराठा। और आटा भी हमारा बिल्कुल नहीं, आटा ख़त्म हो चुका है और मतलब ये भी आटा ख़त्म हो गया, खुश्के वाला भी ख़त्म हो गया। तो अभी हम ऐसे ही बना लेते हैं जल्दी से पराठा।
चलो अब अंदर चलो, मामा के साथ नाश्ता करो, चलो जाओ अंदर।
आ जाओ लाइबा, हम अंदर चलें। ये देखा नीचे क्या फेंका हुआ, मेरे पाँव पे लग गया। आ जाओ। तो आज मैंने बनाया है अपने लिए अंडा, क्योंकि मेरा बहुत दिल कर रहा था अंडा खाने का। ये मैंने सालन बनाया था कल अरबी गोश्त वाला, तो इसके साथ भी खाएंगे और साथ हम इसके साथ खाएंगे अंडे के साथ। तो हस्बैंड तो उनका दिल कर रहा था कि मैं सालन के साथ खाऊं, तो मैं भी, अच्छा मेरा भी बहुत दिल करता है सालन के साथ खाने का, लेकिन अंडा पड़ा था तो मैंने बोला अंडा भी बना लेते हैं। क्या चाहिए यार? सैंडल चाहिए, एक वो पड़ी है सामने, इसकी जिप ये लगी तो हुई है, ये बैठा होगा इस वक्त काला बुल पे। लाइबा साथ जा रही है। Laiba bye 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 bye. सब्जी वाला भी आ गया, बाय। लाइबा बाय बाय। जल्दी से आओ, पापा बुला रहे।
रोगी को पकड़ ले आगे।
चले लाइबा तो गई अपने पापा के साथ, तो हम अंदर चलते हैं। अच्छा, मैंने अभी वो आपको जो ओवन वाला मैंने बताया है, ये मैंने उसकी जगह पे ये लिया है। ये मुझे, मैंने बोला कि चले ये मैं इसको सेट कर लूँगी, इसके ऊपर कलर करवा लूँगी, और ये थोड़ा मुझे सही लग रहा था। आ, नीचे से असल में हल्का हल्का टूटा भी है, तो मैंने बोला चले इसको फ़िलहाल गुजार, अच्छा चले काम आ जाएगा मेरी बच्ची के लिए। इसमें ये होगा कि हम कपड़े शपड़े बेटी के रख लेंगे। ये देखिए ये दराज है आगे से, तो इसको बस सेट करेंगे, इसको अंदर ही लगाएंगे हम, क्योंकि मेरी बच्ची के कपड़े बिल्कुल ऐसे बाहर पड़े होते थे और वो ज़ाहिर सी बात है जगह भी नहीं है। तो मैंने बोला ला के ना उस अलमारी को ना इस जगह पे रख दूँगी, तो यहाँ पे चले मेरी बच्ची जो कपड़े पहनती है वो मैं इसी में ही रख लूँगी। और बाकी आपको पता है कि जैसे मैंने ये भी अलमारी ऐसी है और वो एक अलमारी ऐसी है, उसमें मेरे थोड़े से कपड़े होते हैं, वो जो आम बच्चे भी कहीं आना जाना हो तो उसमें एक दो ही। अच्छा मैंने ना, अच्छा मैं आपसे, मैंने बोला कि चले आप मेरी एक किस्म की फैमिली बन चुके हैं, YOUTUBE FAMILY मेरी एक बन गई है जो एक दिल के बहुत करीब होती है, तो ज़ाहिर सी बात है इनके साथ हर बात शेयर करनी चाहिए। और मैं तो, अच्छा मेरी आदत है, मैं बातें ना ना अपने दिल में रखती हूँ, मैं किसी के साथ कोई बात नहीं करती, मुझे आदत ही नहीं है किसी के साथ कोई बात करने की। मुझे शुरू से आदत है मैं बातें अपने तक रखती हूँ, ना हम किसी के साथ इतनी बातें करते हैं, बहुत कम। हाँ कोई अच्छा दोस्त हो, कोई अच्छा घुल मिल जाए तो उसके साथ हम होते हैं, ज़्यादा नहीं। एक हो जाता है ना बंदा जैसे फ्री हो जाता है, वो नहीं होते हम। एक होता है बंदा बहुत आराम से <clears throat> कि मतलब इतना फ्री होना नहीं। तो मैंने बोला कि चले आप हमारा, आप, आपका और हमारा रिश्ता एक बन गया, तो क्यों ना मैं आज आपसे अपने कुछ दिल की बातें, क्योंकि मैं अपने दिल की बातें कभी किसी से शेयर नहीं कर पाती। अच्छा मेरे हस्बैंड और मैं ऐसे हैं कि हम अपनी बातें अपने, यानी वो अगर उनकी बातें मुझे पता है, मेरी बातें उनको पता है, यानी अल, अल, अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ऐसा है कि हमारा जो घर का माहौल है ना, वो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि हमारी शादी को बारह तेरह साल हो गए हैं, कभी ऐसी किसी किस्म की बात नहीं हुई या कोई भी नहीं। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, कभी हो भी ना, ना किसी के घर में हो, अल्लाह मियाँ सबको ऐसा रखे। लेकिन पता क्या, कभी कोई ऐसे हालात भी होते हैं कि बंदा क्या करे, नहीं कर पाता। तो मैं कहती हूँ कि बस ऐसे हालात शायद अल्लाह मियाँ आज़माने के लिए हमें। तो बस मैंने आज सोचा कि मैं क्यों ना आपसे मैं कुछ अपनी मैं बातें भी शेयर करूँ, आपको बताऊँ कि आप भी मेरी बातें समझें कि इंसान के लिए असल में उसकी ज़िंदगी में ज़रूरी उसका, मुझे तो मेरी अपनी ज़िंदगी में सबसे ज़रूरी ये है कि मैं अपना अपना यानी ये देखें, घर देखूँ, अपने बच्चे देखूँ और अपने हस्बैंड को, यानी मेरे लिए सबसे ज़्यादा और सबसे अच्छा मैं अपने इर्द गिर्द लोगों का भी ख्याल रखती हूँ, उनके साथ भी अच्छा होता है। कभी किसी ने आज तक मुझे ये नहीं कहा कि राबिया तुम ऐसी हो, राबिया तुम ऐसी हो, यानी मैं इतना वो नहीं हूँ कि मैं किसी के घर, यानी इतना, मैं बहुत कम बात करने वाली हूँ, मैं इतना नहीं बात किसी से करती, बहुत कम। तो शादी हो गई है, शादी के बाद ज़ाहिर है हर एक से सलाम दुआ होती है तो वो तो होनी है। और उसके अलावा फिर अच्छा उसके अलावा मैंने ना एक दो बात और भी मैंने सोची कि मैं ये बातें आपसे ज़रूर शेयर करूँ। तो आप प्लीज़ मेरी बहन के लिए भी दुआ करें, अल्लाह में उसके घर खैरियत से बेबी आ जाए, क्योंकि माशाल्लाह उसका दूसरा बेबी है। और मुझे अब इतना एक ख़ुद पे अजीब सा हो रहा है कि मेरा माशाल्लाह जब मेरे दो बेटे पहले हुए थे और तीसरी बेटी मेरी जब होने वाली थी तो वो माशाल्लाह उसका जब पहला बेबी हुआ था ना, वो बोलते हैं ना अभी वो सवा महीना भी नहाई थी, यानी छिला भी नहीं नहाई थी और वो अपने बेटे को लेके मेरे पास आ गई थी। मतलब मैं अकेली होती हूँ कराची में तो वो मेरे पास आ गई थी अपने बेटे को लेके। लेकिन वो इस दफ़ा उसका यानी दूसरा बेबी है तो जैसे मेरे अब बेबी माशाल्लाह पढ़ते हैं, स्कूल भी जाते हैं तो मुझे उसको यही था कि चले आ, मैं आ जाऊँगी उसके पास, मैं उसको देख लूँगी। तो मेरा कुछ ऐसा इतना अजीब सा मसला हो रहा है कि मैं बस अल्लाह से दुआ मांग रही हूँ, अल्लाह मियाँ मेरी मुश्किल भी आसान कर दे और खैरियत से मेरी बहन की झोली भी भर जाए। तो बहुत एक अजीब सा महसूस हो रहा है कि इंसान क्या सोचता है और बस क्या होता है। तो बस जाने को तो हम जा सकते हैं, लेकिन बंदा एक कहते हैं ना कि अच्छा मेरी जब लाइबा हुई थी ना, लाइबा मेरी माशाल्लाह बड़ा भाई आ, मेरी छोटी लाइबा भाई से छः साल बाद मेरी बेटी हुई थी, सात साल बाद। तो मेरे तो बहन भाई सब लाहौर में, अम्मी भी पंजाब में है, तो ज़ाहिर सी बात है वो सब फिर अम्मी भी आई थी मेरे पास, मेरी बहन मेरे पास पहले आ गई थी। अच्छा बहन का मेरे साथ दो रिश्ता है, बहन मेरी असल में मेरे आ, मेरी जो देवरानी भी है और मेरी बहन भी है, यानी मैंने अपने देवर के साथ उसकी शादी हुई है, तो वो माशाल्लाह आती रहती है मेरे पास। तो अब उसका ऐसी कंडीशन है कि मेरा इतना दिल करता है उसके पास जाऊँ और मेरे हस्बैंड काफ़ी दिनों से मुझे यही कह रहे थे कि तुम चली जाओ क्योंकि जब तुम्हारा भी वक्त आया था तो वो भी आई थी फ़ौरन, उसका भी बेबी देख लो छिले में था और वो फ़ौरन आ गई थी तो तुम्हारा फ़र्ज़ है। तो मैं अब वही सोचती हूँ कि मैं, मेरी बहन है, मैं फ़ौरन चली जाऊँ, बाकी भी बहनें मेरी वहाँ पे है लेकिन वो आ सकती हैं, उनके भी माशाल्लाह चार पाँच पाँच बच्चे हैं, उनकी अपनी भी फैमिली है, सास ससुर, तो वो एक किस्म का घर में रहना वो तो मेरा तो एक डबल रिश्ता है और वैसे भी हमारे, मेरी एक सास भी नहीं है और मेरा ज़ाहिर सी बात है फिर मेरा रिश्ता बहन का भी है तो मैं कहती हूँ कि मैं ज़रूर जाऊँ और एक अच्छा लगता है, बहनें तो एक दूसरों का साथ भी देती हैं। तो मेरा हम असल में ना शुरू से हम बहनें एक दूसरे का बहुत साथ देती हैं, हम बहनें एक दूसरे से प्यार अब मैं इतनी दूर बैठी होती है ना, मुझे अपना पीछे सारे अम्मी अम्मी का ख्याल रहता है, बहनों का ख्याल रहता है। तो जब भी मैं अम्मी की, अम्मी जब भी बीमार होती है तो अम्मी से फ़ोन पे भी बात होती है तो अम्मी से अच्छा अम्मी से भी जब भी बात होती है तो अम्मी से हाल चाल पूछते हैं, अम्मी अम्मी एक किस्म का अम्मी है ना, माँ है तो माँ के बारे में फ़िक्र तो होती है ना। भला ही सारी बहनें भी उधर हैं, मैं भी दूर हूँ तो लेकिन एक कहते हैं ना माँ के साथ एक वो रिश्ता ऐसा होता है कि माँ को, माँ का नाम लेते ही इंसान रोना शुरू हो जाता है। तो मेरा भी बहुत दिल करता है कि मैं भी अपनी अम्मी के पास जाऊँ। तो बस यही है कि बंदा हालात की वजह से नहीं जा पाता, कुछ हालात भी ऐसे होते हैं घर के। और असल में मैंने अब ये टॉपिक ऐसा शुरू किया अम्मी के बारे में कि मैं बस अब मैं बात नहीं कर पा रही कि मैं आपसे बात कैसे करूँ तो चले मैं जल्दी जल्दी बात कर लेती हूँ। मैंने बोला चले अभी लाइबा भी गई है, हस्बैंड के साथ गई है, तो मैं अब काम तो मेरा सारा दिन होता रहता है, काम तो मैं करती हूँ, लेकिन उसके अलावा मैंने कहा आज मैं आपको अपने दिल की भी कुछ बातें शेयर करूँ, क्योंकि आप मेरी फैमिली हो, अब मैं अब मेरी फैमिली बन चुकी हूँ। तो मैंने बोला क्यों ना आपसे भी बात शेयर कर, हम अगर आपको हमने फैमिली बनाया है तो मैं आपसे बातें ज़रूर शेयर करूँगी। अच्छा मेरा बहुत दिल करता है कि अल्लाह हम सारी बहनें मैं भी यानी लाहौर में। अच्छा मैं कभी कभी सोचती हूँ कि अल्लाह मियाँ ना, अगर अल्लाह मियाँ मुझे ज़िंदगी में घर देगा भी ना तो मैं अपने लाहौर में रहूँगी। अगर अच्छा कभी कभी ऐसा भी ख्याल आता है कि इंसान एक होता है ना, एक ना एक दिन तो दुनिया से जाना है, तो अगर मैं दुनिया से भी जाऊँ, अब ये इंसान को नहीं पता मिट्टी कहाँ की हमें नसीब है, लेकिन एक बंदे की ख्वाहिश भी होती है कि अगर मिट्टी मेरी नसीब हो तो मेरी वो जहाँ में मैं पैदा हुई हूँ, जहाँ पे मैं रही हूँ, ये वो, तो एक खुशी भी होती है। और घर भी अच्छा मैं हम कई दफ़ा अल्लाह से दुआ करते, अल्लाह मियाँ अगर हमें घर भी देना तो मुझे लाहौर में देना घर, तो बस ख्वाहिश, तो बस इंसान की ख्वाहिशें होती हैं जो ख्वाहिशें करता रहता है, लेकिन वही ना बंदा हिम्मत करे, बस ये है कि अफोर्ड नहीं कर पाता, लेकिन अल्लाह से दुआ मांगनी चाहिए, हमें अल्लाह से ही मांगना चाहिए और अल्लाह पे यकीन रखना चाहिए। तो कुछ दिनों से यही परेशानी है कि हस्बैंड कह रहे हैं आप जाएं और शादी भी बीच में आ रही है, शादी का भी करना है। और जो कि मैंने आपको पहले भी अपना बताया कि तैयारी हमारी अभी बिल्कुल नहीं है, बच्चों के वही कपड़े हैं, तो मैंने भी अब मैंने भी वही अपने कपड़े पहनूंगी।
तो कुछ यही मसला था। अभी मैं यही बात कर रही थी हस्बैंड से, भाई अब देख लें अगर हम तैयारी कर लेते हैं थोड़ी बहुत। वो कह रहे थे तैयारी क्या करनी है, वही जो कपड़े हैं वही आप ले जाना। तो बस अल्लाह से दुआ करते हैं हालात थोड़े सेट हो जाएँ तो हम देख लेंगे। तो मैंने कहा चलो ठीक है मैं देख लेती हूँ, क्योंकि मुझे ये है कि जाना भी ज़रूरी है। बहन एक किस्म को बोले कि नहीं बुरी बात है कि बहन है और भाई भी है, भाई क्या वो भाई का भी मुँह मारता है कि मैं तो मेरी तो बहन है। तो ज़ाहिर सी बात है उसको भी उधर देखने वाला कोई भी नहीं है। अब अम्मी है, अम्मी भी बेचारी ऐसी हैं, अम्मी अब माशाल्लाह सब बहनों के घर हुई हैं, सारी बहनें सबके घर बेबी हुई हैं। मेरी अम्मी देखती रही, अम्मी जाती रही हैं। तो मैं कहती हूँ मेरे पास वो आई थी इतनी दूर यहाँ पे, तो क्यों ना मैं भी जाऊँ उसके पास। और बस यही मैं उनसे कह रही थी कि देखें चलिए मेरी तो खैर है, मैं तो कपड़े जो हैं वो ले जाऊँगी, लेकिन बच्चों का ज़्यादा होता है। अब वहाँ पे सर्दी इतनी है कि मैं कहती हूँ मोटे कपड़े भी नहीं है तो वो कैसे हम लें। तो मैंने बोला चले थोड़े बहुत पजामे हाइना की एक एक दो दो ले आते हैं, चले देखते हैं हम। तो बस आहिस्ता आहिस्ता हम देखेंगे। अभी ये देख, अच्छा आज असल में मेरी लाइबा की सालगिरह भी है और आज देख लें हम, हमें कोई पता नहीं है कि लाइबा की सालगिरह भी है। वैसे इंशाल्लाह अपनी बेटी का मैं शाम को लाके केक भी काटूंगी। तो बस दुआ करें कि अल्लाह मियाँ सबके हालात सेट करें। अच्छा इंसान को ना पहनने ओढ़ने का इतना शौक़ नहीं होता है, इंसान बस अपना ना दुआ करे कि अल्लाह मियाँ सबके हालात सेट करे, जो भी जिसके भी हालात ख़राब है सबके हालात सेट करे। और हम उसी तरह अपने बच्चों की भी खुशियाँ देखें। जैसे कि मेरी बेटी है माशाल्लाह, उसकी पहली जब सालगिरह हुई थी तो वो मैं हमने लाहौर में की थी, सारे बहन भाई वहाँ पे सारे इकट्ठे थे तो वहाँ पे की थी। अब दूसरी सालगिरह तो वो ज़ाहिर सी बात है इधर करनी है अपने कराची में, तो बस आज शाम को जाएंगे, केक वगैरह लाएंगे, वो काटेंगे, तो बस अभी देखेंगे। तो अभी मैं वही सोच रही थी कि मेरी बेटी की सालगिरह आ गई है। और अच्छा बेटों की जब हम करते हैं तो थोड़ी बहुत यानी हल्की फुल्की कर लेते हैं, लेकिन बेटी की दफ़ा हम थोड़ा ज़रा हो गया मसला, तो इसलिए हमने बोला चले केक ला के काट लेंगे शाम को। और कुछ दिनों बाद शादी भी आ रही है। अच्छा मैं शादी का भी आपको अपने सूट लाज़मी दिखाऊंगी जो मेरे पड़े हैं, तो वो मैं आपको लाज़मी अपने साथ शेयर भी करूँगी, क्योंकि आप मेरी फैमिली आप समझेंगी। तो मैं आपको दिखाऊंगी कि मैं अच्छा मेरी शादी के जो कपड़े हैं वो असल में ना मैंने अपनी बहनों की शादी पे बनाए थे, अपने भाई की शादी पे, तो वो पड़े हैं, तो मैंने बोला आपके साथ ज़रूर शेयर करूँगी। हम बच्चों का ज़रा एक तो मसला है, बच्चों के चले हम देख लेंगे, बच्चों के वैसे पड़े भी होंगे थोड़े बहुत कपड़े ने, तो बस उस उनके लाने हैं। तो मैंने बोला आज मैं आपको ज़रूर अपने दिल की, मैंने कभी हम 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 वो हैं कि हम कभी किसी को अपने दिल की बातें शेयर नहीं करते, क्योंकि इंसान नहीं कर पाता शेयर, अंदर ही अंदर वो रखता है। तो मैंने बोला आप हमारे बहन भाई बनने हैं, आप हमारी ज़रूर आप हमारा समझेंगे। तो ज़ाहिर सी बात है जब बन जाते हैं बहन भाई तो वो एक दूसरे का फिर दुख सुख भी समझते हैं। तो आपके साथ भी शेयर भी करना बनता है हमारा। तो मुझे एक ना मैं पहले घबरा रही थी कि मैं क्या शेयर करूँ आपसे, क्या नहीं करूँ, आप क्या सोचोगे कि क्या मतलब इस तरह की बातें शेयर करना अजीब सा, आप कुछ उल्टा मतलब ना लें। तो मैंने बोला नहीं आज मैं किसी तरह हिम्मत करके ना ये सब कुछ आप इसके साथ ज़रूर शेयर करूँगी और आपको बताऊँगी। तो बस इंसान का दिल करता है। तो चलिए आप फिर मेरी वीडियो ज़रूर देखिएगा और मुझे बताइएगा कि मैंने आपको जो दिल की बातें कही हैं आपको कैसी लगी हैं। और ये मैं अपने दिल की बातें बता रही हूँ। बस आप दुआ करिएगा अल्लाह मियाँ सबके हालात सेट करे, अल्लाह मियाँ सबको वो सब कुछ दे जो वो चाहता है। तो अल्लाह मियाँ सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे और बस अपना ख्याल रखिएगा और मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा, क्योंकि आपकी मेरी वीडियो देखने से अगर आप एक लाइक भी कर देंगे ना तो मुझे इससे भी थोड़ी सपोर्ट मिल जाएगी। और ये मैं दिल से आपको कह रही हूँ कि अगर एक लाइक भी मुझे कर देंगे इससे भी मुझे थोड़ी सपोर्ट मिल जाएगी। आप मेरी वीडियो को लाइक भी करें और अगली वीडियो देखने देखने के लिए सब्सक्राइब भी करें। तो चलिए फिर अपना ख्याल रखिएगा, अपनी दुआओं में शामिल रखिएगा और खुश रहिए, हर बीमारियों से महफूज रहिए। बस अल्लाह हाफिज़।